नमस्कार दोस्तों, मैं Shubhranshu Panda आप सभी को स्वागत करता हूं मेरा यूट्यूब चैनल में। आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है substation clamp and connectors. Electrical substation में क्या क्या क्लैंप यूज होता है, उसका नेम क्या होता है, उसका शेप कैसा होता है, इसकी पूरी जानकारी आपको मिल जाएगा। तो वीडियो को अंत तक बने रहे। तो हमारा पहला क्लैंप होता है उसे Pg clamp कहते हैं, पैरेलल ग्रुप क्लैंप। इसमें दो पैरेलल ग्रुप है जिसे मैं एरो मार्क में दिखा रहा हूँ, तो उससे वायर निकलता है, इसलिए इसको Pg clamp कहते हैं। उसका बोल्ट काउंट करके आप बता सकते हैं ये कितने बोल्ट का है, ये थ्री बोल्ट का है, इसलिए इसको थ्री बोल्टेड Pg clamp कहते हैं। डिफरेंट डिफरेंट साइज का कंडक्टर के लिए ये जो एरो मार्क में ग्रुप दिखा रहा हूँ वो ग्रुप का साइज सिर्फ डिफरेंट आता है, नहीं तो शेप सेम आता है। तो ये एक टू बोल्टेड Pg clamp है। जैसे पहले हम देखें कि थ्री बोल्टेड Pg clamp, यहाँ पे दो बोल्ट यूज है, इसलिए इसे टू बोल्टेड Pg clamp कहते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है Pad clamp, जिसको मैं एरो मार्क में दिखा रहा हूँ, वहाँ वो इक्विपमेंट के साथ कनेक्ट होता है और पीछे से जो एरो मार्क में दिखा रहा हूँ यहाँ पे कंडक्टर इंसर्ट रहता है। तो डिफरेंट डिफरेंट साइज का कंडक्टर के लिए ये ग्रुप का साइज डिफरेंट रहता है। ये एक Pad clamp है जो कि पोस्ट इंसुलेटर के ऊपर माउंट होता है। पोस्ट इंसुलेटर के ऊपर कंडक्टर को सपोर्ट देने के लिए इस तरह का Pad clamp यूज किया जाता है। ये भी एक Pad clamp की कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट आता है हमारा T clamp. ये T clamp जो है ट्वेल्व वोल्टेड का है, इस ट्वेल्व वोल्ट यूज हुआ है, इसलिए इसे ट्वेल्व वोल्टेड T clamp कह सकते हैं। इसमें जो एरो मार्क में दिखा रहा हूँ ये दोनों दिशा से कंडक्टर निकला होता है, तो एक टी का शेप बनता है, इसलिए इसको T clamp कहते हैं। उसमें भी ग्रुप के हिसाब से कंडक्टर लगता है, डिफरेंट डिफरेंट साइज का कंडक्टर के लिए डिफरेंट साइज का ग्रुप बना रहता है। तो हमारा नेक्स्ट आता है straight through clamp. ये एक ten bolted straight through clamp है। इसका भी डिफरेंट डिफरेंट बोल्ट के हिसाब से आता है। आपके जितने बोल्ट है इसको काउंट करके आप बता सकते हैं कितने बोल्टेड straight through clamp है। इसका ग्रुप का साइज भी डिफरेंट डिफरेंट आता है। नेक्स्ट है हमारा Suspension clamp. जो हमारा सस्पेंशन टावर होता है वहाँ पे सस्पेंशन इंसुलेटर के नीचे ये लगा रहता है जो कंडक्टर को पकड़े रखता है। तो Suspension clamp के बाद हमारा आता है Tension clamp. जो टेंशन टावर में जो इंसुलेटर के आगे लगा रहता है ये Tension clamp है। तो Tension clamp के बाद हमारा जो नेक्स्ट आता है ये एक वाइब्रेशन डैम्पर है। हमारा जो टावर के बीच में जो स्पान का लेंथ जितना रहता है वहाँ पे विंड के पावर से जो कंडक्टर में वाइब्रेशन आ जाता है, तो उसको वाइब्रेशन को इंसुलेटर तक ना पहुँचने देने के लिए ये वाइब्रेशन डैम्पर यूज किया जाता है, जो कि वाइब्रेशन को नष्ट कर देता है, वो इंसुलेटर या क्लैंप के तक नहीं पहुँचता है। नेक्स्ट ये स्पेसर क्लैंप है, जो हमारा डबल मोज या डबल मोज का जो कंडक्टर जैसे यूज करते हैं हमारे बॉस में या फोर हंड्रेड के बी लाइन में, तो वहाँ पे स्पेस वो स्पेसर क्लैंप कंडक्टर को अलग अलग करके रखता है। नेक्स्ट ये सिटी क्लैंप है। ये सिटी क्लैंप का बीच में जो पॉइंट है जिसको मैं एरो में दिखा रहा हूँ, वहाँ पे बाईमेटल स्ट्रिप लगा रहता है और दोनों साइड में एल्यूमिनियम कंडक्टर लगाने के लिए ये ग्रुप दिया गया है।
तो ये सिटी क्लैंप आता है, सिटी के बुशिंग के साथ लगा रहता है। तो हमारा नेक्स्ट आता है ये एक PA rod है जिसको हम प्रोटेक्टिव आर्मर रॉड कहते हैं, जो हमारा जो कंडक्टर, जो ट्रांसमिशन लाइन में जो कंडक्टर है उसके ऊपर प्रोटेक्शन के लिए इसको हम यूज करते हैं और जहाँ पे रिपेयरिंग की ज़रूरत रहता है वहाँ पे भी यूज करते हैं। तो ये आर्किंग हॉर्न है जो इंसुलेटर को प्रोटेक्शन देता है सर्ज से। तो ये इंसुलेटर के आगे की तरफ से और पीछे की तरफ से दोनों साइड से लगा रहता है, जो कि कहीं भी अगर सर्ज आ जाता है तो ये सर्ज से इंसुलेटर को प्रोटेक्टेड रखता है। तो ये आर्किंग हॉर्न हो गया। नेक्स्ट हमारा आता है ये
ये है Midspan joint sleeve, जो
मिडस्पान में अगर कंडक्टर को जॉइंट करना है तो इसे यूज करते हैं। जो एरो मार्क में दिखा रहा हूँ ये स्टील कंडक्टर को कनेक्ट करता है, जो एस आर कंडक्टर के बीच में रहता है स्टील कंडक्टर। और जो यहाँ पे दिखा रहा हूँ ये एल्यूमिनियम कंडक्टर को जॉइंट करने के लिए यूज होता है। तो आज के लिए कि वीडियो इतना था। तो वीडियो को अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद। Please subscribe my channel. Thank you, thanks for watching.